Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Magellanic Cloud की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें तो नंबर्स जो दिए गए हैं लैक्स में नंबर्स है। इनकम है 152 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 131.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 116.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है 100.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 98 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 92.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 51.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 33.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 24.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 39.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 29 22.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 18 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का इस बार पेश हुआ है 3.37 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है। अगर हम इसके फाइनेंशियल ईयर एंडेड के रिजल्ट को कवर करें, इनकम है 577.8 करोड़ का और 23 में 446.5 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 437.3 करोड़ का और 23 में 352.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 140.5 करोड़ का और 23 में 93.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का 102.9 करोड़ का और 23 में 74 करोड़ का इंक्रीज देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का है 8.81 रुपीज़ का, 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है। वहीं अगर हम इसके स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा, जो कि इस बार का नंबर जो है लैक्स में ही दिए गए हैं। इनकम है कंपनी का 16.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 19 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 21 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year income में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 12 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 18 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस ज़्यादा है 5 लैक्स का। इनकम में डाउन है, इसके कारण प्रॉफिट बहुत बड़ी गिरावट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत कम है, इसके कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 4.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 3.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1.4 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 0.34 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में देखिएगा तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट देखा जाए तो कंसोलिडेटेड बेसिस बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है। बस स्टैंडअलोन में इनकम में डाउन है और एक्सपेंस क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में भी डाउन है और एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ इसके कारण। तो गाइस कह सकते हैं कि हमने यहाँ पे ओवरऑल अच्छी रिजल्ट पेश किया। अगर हम शेयर की बात करें six hundred forty point zero five rupees पे आज क्लोज किया था और वो टू परसेंट मतलब कि वन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट दिया था। और अभी कंपनी जो है 52 वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रही है। वन मंथ में 39 परसेंट का प्रॉफिट दिया है वन सिक्स और गाइस इसलिए गाइस बहुत ज़्यादा जो सो हाई जा चुका है कंपनी का शेयर। तो अगर आप देखिए रिजल्ट तो अच्छी पेश किया, अगर आप इसके शेयर में Investment करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री तो गाइस वेट कीजिए, क्योंकि प्राइस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई जा चुका है, इसलिए गाइस वेट कीजिए। और अगर आप इसके शेयर ले रखे हैं तो गाइस आप इसमें होल्ड कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं गाइस। तो क्योंकि रिजल्ट अच्छी पेश किया तो चांसेस कि कल के दिन भी कंपनी के शेयर में तेजी आ सकती है। तो हम लोग वीडियो को ही पेरेंट करते हैं, अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.